मैं विज्ञापनों के मुद्दे पर बिना शर्त माफी मांगता हूं। मुझे अफसोस है कि मुझसे ये गलती हुई। मैं आश्वस्त करता हूं कि ये गलती दोबारा नहीं होगी। जहां तक बात 21 नवंबर 2023 के Supreme Court के आदेश के उल्लंघन का है, उसके लिए भी मैं माफ़ी मांगता हूं। मैं हमेशा कानून और न्याय की गरिमा को बनाए रखने का वचन देता हूं। चीफ Supreme Court में ये हलफनामा दाखिल किया है baba ramdev और आचार्य bala krishna ने। ये हलफनामा दाखिल करते हुए Supreme Court से माफ़ी मांगी है दोनों जन ने। मामला क्या है? मामला है विज्ञापन भ्रामक से जुड़ा हुआ। दरअसल कोविड के दौरान patanjali की ओर से baba ramdev और आचार्य प्रशांत आचार्य bala krishna की ओर से दावा किया गया कि इससे को, कोरोना ठीक हो जाएगा। इसके बाद इसके खिलाफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने पिटीशन दाखिल की कोर्ट में। कोर्ट में सुनवाई हुई। उसके बाद कहा गया कि इस तरह के भ्रामक ना फैलाया जाए। patanjali को आदेश दिया गया कि आप इस तरह की बातें ना करें। उसके बाद भी विज्ञापन जारी किए गए और लगातार कोर्ट के आदेश का जो 21 नवंबर 2023 का आदेश है उसका उल्लंघन किया गया। फिर अवमान कोर्ट की अवमानना के जवाब में उन्हें हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा गया था। हलफनामा दाखिल किया, लेकिन Supreme Court ने फिर फटकार लगाई और Supreme Court ने कहा यह दिखावा लग रहा है, यानी आप वापस से हलफनामा दाखिल कीजिए। मंगलवार को वापस से patanjali यानी baba ramdev और आचार्य bala krishna की ओर से हलफनामा दाखिल किया गया और इसमें बिना शर्त माफी मांगी गई। क्या कुछ हुआ मैं आपको बता दूं। इसमें पिछली जो सुनवाई में पूरा जो मामला था, 21 नवंबर 2023 को सुनवाई के सुनवाई में जस्टिस अमानुल्लाह ने कहा था patanjali को सभी भ्रामक दावों वाले विज्ञापनों को तुरंत बंद करना होगा। कोर्ट ऐसे किसी भी उल्लंघन को बहुत गंभीरता से लेगा और हर एक प्रोडक्ट के झूठे दावे पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाएगा। उसके बाद भी patanjali ने विज्ञापन जारी किए, विज्ञापन पर रोक। उसके बाद कंटेम्प्ट का कोर्ट कंटेम्प्ट का केस बना, patanjali पर कार्रवाई। अगर और एक बात बता दूं आपको, कोर्ट ने Supreme Court ने सुनवाई के दौरान केंद्र से भी पूछा था कि अब तक patanjali पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई। आज इस मामले में baba ramdev और आचार्य bala krishna दोनों व्यक्तिगत रूप से Supreme Court में पेश होंगे। क्या होता है, Supreme Court उनकी उनके जो हलफ हलफनामा है यानी माफाना माफीनामा वो एक्सेप्ट करती है या नहीं, या जो भी अपडेट आएगा हम आप तक लेकर आएंगे। देखते रहिए India.com. शुक्रिया।